उनतीस दिसंबर को झारखंड की hemant sarkar अपने कार्यकाल के चार साल पूरे कर लेगी। दूसरी ओर सरकार दावा कर रही है कि सरकार ने इस चार साल में कई कार्य किए। इस वक्त जहां हम खड़े हैं वहां तस्वीर दिखाएंगे कि राजधानी रांची के सभी जगहों पर, सभी इलाकों पर आपको इसी तरीके से बैनर पोस्टर लगे हुए दिखेंगे। दरअसल चार साल का कार्यकाल सरकार पूरा कर रही है और इस बीच जनता को ये बताने और समझाने की कोशिश कर रही है कि आखिर इस चार साल में सरकार ने क्या क्या कार्य किए हैं और राज्य की जनता को क्या क्या तोहफा दी है ये सरकार। देखिए ये तस्वीर आपको दिख रहा होगा किस तरीके से यहाँ पर लिखा हुआ है युवा झारखंड के बढ़ते कदम। साथ ही साथ सरकार ने जो कार्य किए हैं उसको कहीं ना कहीं यहाँ पर दर्शाया गया है। सरकार तमाम कार्य को यहाँ पर बताने की कोशिश की है। सबसे ऊपर आप देख रहे होंगे उन्नीस सौ बत्तीस khatiyan, यानी कि सर्वसम्मति से इससे पहले भी उन्नीस सौ बत्तीस khatiyan के आधार पर स्थानीय नीति को राजभवन भेजा गया था। हालांकि उसमें कई त्रुटियां थी, उसे वापस भेज दिया गया था, लेकिन इस बार शीतकालीन सत्र में उन्नीस सौ बत्तीस khatiyan के आधार पर स्थानीय नीति के विधेयक को एक बार फिर से राजभवन भेजा गया है। लेकिन देखिए यहाँ पर कई ऐसे उपलब्धि है जो सरकार गिनाने से पीछे नहीं हट रही है। चाहे हम देख लीजिए जे पी एस सी नियुक्तियां, हरा राशन कार्ड के साथ साथ ओ बी सी को सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण, कई ऐसी उपलब्धियां हैं जो सरकार यहाँ पर गिनाती हुई नजर आ रही है। हमारे सहयोगी मदन भी हमारे साथ जुड़े हैं। मदन, कई जो उपलब्धियां हैं सरकार इस बैनर पोस्टर के माध्यम से बताने और समझाने की कोशिश कर रही है, क्या लगता है? और यहाँ पर लिखा हुआ है युवा झारखंड के बढ़ते कदम, क्या है इसका मतलब, क्या है मायने?
बिल्कुल, देखिए, मुख्यमंत्री hemant soren ने अपने तमाम कार्यों को इस पोस्टर के माध्यम से, इस होर्डिंग के माध्यम से बताने की कोशिश की है। और सबसे ऊपर जो आपको सबसे महत्वपूर्ण जो विषय है वो है उन्नीस सौ बत्तीस को लेकर के। देखिए, एक बार मुख्यमंत्री ने सदन से पास कराकर राजभवन भेजा, फिर से वो वापस हुआ और दोबारा फिर से मुख्यमंत्री ने इसी कुछ दिनों पहले, इसी महीने में शीतकालीन सत्र के दौरान पास कराकर और सबसे ऊपर अपने इस होर्डिंग में रखा है उस विषय को, वो है उन्नीस सौ बत्तीस आधारित स्थानीय नीति और नियोजन नीति। उसके बाद अगर आप देखें तो कई योजनाएं हैं, आ, किसान पाठशाला, मुख्यमंत्री सारथी योजना, ओ बी सी को सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण, एस टी को अट्ठाईस प्रतिशत, सोना सोबरन धोती साड़ी योजना, एस सी को बारह प्रतिशत आरक्षण, अबुआ आवास योजना, फूलो झानो आशीर्वाद योजना, सर्वजन पेंशन, मुख्यमंत्री रोजगार सृजन, जे एस एस सी नियुक्तियां, अबुआ वीर अबुआ दिसुम एक सौ यूनिट मुफ्त बिजली, गुरुजी स्टूडेंट कार्ड योजना, क्रेडिट कार्ड योजना, ग्रामीण सड़क सुदृढ़ीकरण, मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना, ऐसे कई सी एम उत्कृष्ट विद्यालय और सबसे महत्वपूर्ण जो आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम, ऐसे तमाम जो उपलब्धियां चार साल की रही है उसको एक होर्डिंग पर समाने की कोशिश इस सरकार ने की है। दरअसल इसे अब आप कह सकते हैं कि चार साल होने के बाद जो पांचवां साल होता है उसे चुनावी मोड में सरकार चली जाती है और इस वक्त जो है कुछ महीनों के बाद लोकसभा चुनाव के लिए आचार संहिता भी लागू हो जाएगा। तो ये आखिरी मौका होगा मुख्यमंत्री hemant soren के पास जो लोकसभा चुनाव से पहले अपनी सरकार की योजनाओं को जनता तक पहुंचाने की कोशिश हो रही है। बड़ा कार्यक्रम, बड़ा आयोजन मोराबादी मैदान में है, जहां की एक तरह से राजकीय कार्यक्रम के माध्यम से सरकार अपनी योजनाओं की उपलब्धि और उनको जो है लोगों तक पहुंचाने की कोशिश ज़रूर करेगी। लेकिन ये जो एक कोशिश है, अब तक जो है हम लोग देखते थे कि कोई योजना की शुरुआत हुई या फिर सफलता जब पूर्ण होती थी, चाहे जे पी एस सी से बहाली की मामले हो, नियुक्ति पत्र देने का हो या फिर अन्य जो योजनाएं थे, सिर्फ एक योजनाओं को दिखाया जाता था, बताया जाता था। लेकिन इस होर्डिंग के माध्यम से चार साल के उन तमाम फैसलों को समाहित किया गया है जो hemant soren की सरकार ने लिया है। और वो जब कहते हैं कि हम राज्य के हित में, राज्य के लोगों के हित में फैसले लिए हैं, उन तरह उनके विकास के लिए, गांव तक जो लोग हैं उनके विकास के लिए योजना बनाए हैं, तो उन तमाम योजनाओं को इसमें समाहित करने की कोशिश हुई। परिणाम क्या होगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा। चुनावी मैदान में तमाम राजनीतिक दल अपने भाग्य को आजमाएंगे। सत्ता में फिर से hemant soren की वापसी होती है या फिर बीजेपी सत्ता हासिल करती है तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन आप इस जो होर्डिंग है इसके माध्यम से ये समझने की और जानने की कोशिश ज़रूर होगी या समझ सकते हैं कि अब चुनावी मोड जो है वो तमाम पार्टियां जो है चुनावी मोड में आ चुकी है। इसीलिए अब तमाम कार्यों को एक होर्डिंग और एक पोस्टर के माध्यम से बताने की कोशिश हो रही है।
तो सरकार अपने सारे कार्य का बखान यहाँ पर करती हुई नजर आ रही है। एक बैनर होर्डिंग के माध्यम से राज्य की जनता को ये समझाने और बताने का काम कर रही है कि आखिर ये सरकार ने क्या क्या कार्य किया है। जितने भी कार्य सरकार ने किया है उसको इस बैनर के माध्यम से दिखाने की कोशिश की गई है, चाहे पुरानी पेंशन योजना हो, उन्नीस सौ बत्तीस हो या फिर ओ बी सी को सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण हो। राजधानी रांची के कई इलाकों में इसी तरीके से आप बैनर होर्डिंग देख रहे होंगे और वहां पर सरकार ने जो कार्य किए हैं उसको दिखाने की छोटी सी कोशिश भी की गई है। और उनतीस दिसंबर को ऐतिहासिक मोराबादी मैदान में एक बड़ा कार्यक्रम होगा और वहां पर भी सरकार लगभग साढ़े आठ हजार युवाओं के बीच नियुक्ति पत्र का वितरण करेगी और ये बताने समझाने की कोशिश करेगी कि आखिर चार साल के कार्यकाल में सरकार ने क्या कार्य किए हैं। अब पांचवा साल चुनावी वर्ष हो जाएगा, जैसा हमारे सहयोगी मदन ने कहा है, तो चुनावी वर्ष में सभी राजनीतिक दल जो है अपने अपने असर से काम जो है वो शुरू कर देते हैं और ऐसे में लोकसभा चुनाव, विधानसभा चुनाव नजदीक है, तो सरकार तमाम कार्य को जनता के बीच लेकर आ रही है कि आखिर ये सरकार ने जनता को क्या तोहफा दिया है। फिलहाल मुझे और सहयोगी नूतन के साथ मदन को दे इजाजत। नमस्कार।